परिचय। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है रॉकी। मैं आपको अपने बारे में कुछ बताता हूँ। मैं सुबह जल्दी उठ जाता हूँ। उगते सूरज को देखकर और पक्षियों की मीठी आवाज़ें सुनकर मुझे बड़ा अच्छा लगता है। मेरे दिन की शुरुआत इन चीज़ों से होती है। अब मैं आपको अपनी रोज़ाना की दिनचर्या के बारे में कुछ बताता हूँ। आओ सीखें। किसी बच्चे की दिन भर की गतिविधियों के बारे में जानना, समय को घंटे में बताना, किसी गतिविधि को एक क्रम में करना, किसी गतिविधि को पूरा करने की अवधि बताना। रॉकी का दिन। मेरा दिन सूरज के उगने से शुरू होता है। मैं सुबह जल्दी उठकर अपने माता-पिता का अभिवादन करता हूँ। फिर मैं अपना रोज का कामकाज शुरू करता हूँ। सबसे पहले मैं अपने दांत ब्रश करता हूँ और अपने घर के सदस्यों के साथ नाश्ता करता हूँ। फिर मैं स्कूल के लिए तैयार होता हूँ। मेरा भाई मेरे साथ स्कूल जाता है। मैं स्कूल में अपने दोस्तों के साथ पढ़ता और खेलता हूँ। दोपहर में मेरे स्कूल की छुट्टी हो जाती है। उसके बाद मैं घर आ जाता हूँ। फिर मैं दोपहर का खाना खाता हूँ और आराम करने के लिए थोड़ी देर सो जाता हूँ। रॉकी का दिन। शाम को मैं अपने दोस्तों के साथ खेलने के लिए बाग में जाता हूँ। फिर उसके बाद मेरा होमवर्क खत्म करने में मेरी माँ मेरी मदद करती है। मैं अपने परिवार के साथ रात का खाना खाता हूँ। फिर मैं रात में सो जाता हूँ। घड़ी। घड़ी हमें समय बताती है। कोई भी घड़ी बारह बराबर हिस्सों में बंटी होती है। ये होते हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह और बारह। घड़ी की दो सुइयाँ होती हैं। लंबी सुई मिनट बताती है, जबकि छोटी सुई घंटा बताती है। घंटे वाली सुई समय को घंटों में बताती है, जबकि मिनट वाली सुई समय को मिनटों में बताती है।
घड़ी। किसी घड़ी में घंटे और मिनट वाली सुई देखिए। यहाँ घंटे वाली सुई सात पर और मिनट वाली बारह पर है। इसीलिए हम कहते हैं कि इस समय सात बजे हैं। घंटे वाली सुई एक बार फिर बारह पर है और मिनट वाली सुई भी बारह पर है। इसलिए इस समय बारह बजे हैं। आओ खेलें। माउस का इस्तेमाल करके घड़ी की संख्याओं से समय बताइए। अवधि। क्या आप मुझे बता सकते हैं कि हमें अपनी आँखें झपकने में कितना समय लगता है? जी हाँ, इसमें कुछ सेकंड ही लगते हैं। इसी तरह जब हम किसी गर्म चीज़ को छूते हैं तो हम कुछ ही सेकंड में अपना हाथ पीछे खींच लेते हैं। लेकिन जब हम सुबह स्कूल में प्रार्थना करते हैं तो कुछ सेकंड के बजाय इस काम में कुछ मिनट लगते हैं। इसी तरह रात में नींद लेने के लिए कई घंटे लगते हैं। तो हम कह सकते हैं कि हमारी दिनचर्या में कुछ गतिविधियों में दूसरी गतिविधियों के मुकाबले ज़्यादा समय लगता है। गतिविधियों का क्रम। जब हम अपनी रोज की ज़िंदगी में कोई काम करते हैं तो हम उसे एक खास क्रम में करते हैं। उदाहरण, जूते पहनने के लिए हम फीते तभी बाँध सकते हैं जब हम अपने पैर जूतों में डाल लें। पहले हमें मोजे पहनने पड़ते हैं ताकि हम अपने जूतों को ठीक से पहन सकें। इसके बाद हम अपने पैर में जूता डालते हैं। फिर हम जूतों के फीते बांधते हैं। तो जूते पहनने के लिए हमें ये सारे काम एक क्रम में करने पड़ते हैं। हमने क्या चर्चा की? किसी बच्चे के दिन की विभिन्न गतिविधियाँ बताना। घड़ी हमें समय जानने में मदद करती है। घटनाएँ एक खास क्रम में घटती हैं। हर घटना या हर काम में समय लगता है। कुछ घटनाओं या कामों में दूसरी घटनाओं या दूसरे कामों से अधिक समय लगता है।